विकास दिवी किर्ती ने रड़बीर कपूर की एनिमल मूवी को बताया फुहड फिल्म जी दोस्तों सिक्ष्यक और सिविल सेवक विकास दिवी किर्ती ने संदीव वांगा रेटी की रड़बीर कपूर स्टार एनिमल को बत्तमीज फिल्म बताया उन्होंने कहा कि ये फिल्म बननी ही नहीं चाहिए थी विकास दिवी किर्थी ने हाली में आई फिल्म ट्वेस्ट फिल्म में काम भी किया है उन्हें उनकी रियल लाइफ की तरह इसमें भी टीचर दिखाया गया है अब उन्होंने एनिमल की आलोजना करते हुए इससे समाज को दस साल पीछे ले जाने वाली फिल्म कहा है जि दोस्तों एक इंडर्व्यू में विकास दिवी किर्थी ने रणवीर कपूर स्टार को फूर्ड और बत्तमीज बताते हुए कहा एनिमल जैसी फिल्म में हमारे समाज को दस साल पीछे ले जाती है इस तरह की फिल्म बननी ही नहीं चाहिए थी आपने पैसा कमा लिया आपने दिखाये कि आपका हीरो जानवर की तरह बड़ताओ करता है कुछ सोसल वैल्यू होनी चाहिए या लोग से पैसे के लिए काम कर रहे हैं उन्होंने फिल्म के उस सीन के बारे में भी बात की जिसमें रडवीर कभूर का किरदार त्रिप्ती डिमरी के किरदार जोया से जूता चाटने को कहता है इस सीन की खूब आलोजना हुई थी और अब विकास दिवी किर्ती ने भी इस पर रियक्सन दिया है उन्होंने कहा कि दुख होता है जब हम ऐसे लापरवा और मतलबी फिल्में बनाते हैं विकास दिवी किर्ती को द्रिश्टी I.S. कोचिंग इंस्ट्यूट के फाउंडर के रूप में जाना जाता है उन्होंने विद्दू विनोद दोपडा द्वारा निर्दसित 12 फिल्म मैं खुद की भूमी का निभाई है और वह फिल्म के लेखको मैंसे भी एक हैं जी दोस्तों अगर बात फिल्म एनिमल की करें तो भले ही इसे लोगों किया लोचना का सामना करना बड़ा था लेकिन बाउजूद इसके फिल्म ने ग्लोबल बॉक्स ओफिस पर 900 करोड का बिजनस किया था फिल्म में रडवीर कपूर के अलावा बॉबी देवल की एक्टिंग वो भी खूब पसंद किया गया था तो दोस्तों विकास सर की बात से आप कितना सहमत है अपने राई कमेंड वी बताइए और ऐसे ही लेटेस अपडेट के लिए जूले रहे हैं चैनल को सस्क्राइब करें, लाइक करें, सेयर करें, कमेंड करें जैहिं जैवार